हेलो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope के सब अच्छे ही होंगे। दोस्तों, ये शॉर्ट वीडियो मैंने इसलिए बनाई क्योंकि आज nifty के चार्ट्स पे मुझे कुछ ऐसा दिखा जिसे देखकर मुझे लगा कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन जो हमारे भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनके साथ शेयर करनी चाहिए। क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर्स अभी कम हैं, इसलिए कम्युनिटी पोस्ट का ऑप्शन ना होने की वजह से मैंने सोचा कि वीडियो के थ्रू ही शेयर कर दूं। चलिए तो देखते हैं क्या है वो। तो दोस्तों, आज nifty के डेली चार्ट पे एक बहुत ही यूनिक गैप की फॉर्मेशन हुई और उस गैप का नाम है Island cluster gap. Island cluster gap की डिटेल नॉलेज मैं आपको आने वाली गैप्स की वीडियो में बताऊंगा। बस फिलहाल आप इतना समझिए कि कोई भी स्टॉक अगर किसी साइड मूव कर रहा होता है और Island Cluster Gap अगर फॉर्म होता है तो वो पर्टिकुलर स्टॉक अपना मोमेंटम लूज़ कर देता है और अपोजिट डायरेक्शन की तरफ मूव करने लगता है। और आज जिस तरह से मार्केट की इतनी डाउनसाइड क्लोजिंग रही वो इस गैप को कंफर्म करती है और मुझे ऐसा लगता है कि nifty आने वाले समय में अपना लो रिटेस्ट कर सकती है। तो दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी थी आप लोगों के साथ शेयर करनी, इसलिए मैंने ये शॉर्ट वीडियो बनाई। इस गैप की फॉर्मेशन के बाद मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मार्केट में बहुत ज़्यादा कॉशियसली, काफ़ी ज़्यादा सावधानी से काम कीजिएगा। इस गैप ने पास्ट में nifty में कैसे काम किया है मैं आपको एग्जांपल से दिखाता हूँ। जैसा कि आप चार्ट पे देख पा रहे होंगे, nifty एक अप ट्रेंड में थी और फिर सितंबर 2016 में nifty ने Island Cluster Gap बनाया, जिसकी कंफर्मेशन आने के बाद से nifty ने अपना मोमेंटम लूज़ किया और नीचे की साइड मूव करने लगी। तो दोस्तों, ये वीडियो आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं।